दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपने मोबाइल के keyboard के font style को कैसे चेंज करोगे। अगर दोस्तों आप व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे बहुत ज़्यादा चैटिंग करते हो या फिर बहुत ज़्यादा यूज़ करते हो तो ये जो ट्रिक है आपके बहुत काम आने वाली है। क्योंकि दोस्तों आज के टाइम में नॉर्मल फॉन्ट पे तो सभी चैटिंग कर करके बोर हो गए होंगे, बट दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप डिफरेंट font style में चैटिंग कर पाओगे। जैसे कि दोस्तों आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, मेरे जो keyboard ka font style है काफ़ी ज़्यादा यूनिक है और बाकी के जो लोग हैं उनसे काफ़ी ज़्यादा चेंज है, ठीक है। और दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर आप किसी से चैट करते हो तो उसके पास भी डिफरेंट font style ही जाएगा, ठीक है। लाइक मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, अगर मैं यहाँ पे इस तरीके से कुछ भी टाइप करता हूँ तो यहाँ पे दोस्तों आप देखोगे डिफरेंट font style में ही जाएगा। तो ये दोस्तों मेरा जो दूसरा व्हाट्सअप है, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, ये देखो अब मैंने यहाँ पे इससे सेंड करा है और इस पे आया है तो डिफरेंट font style में ही आया है, ठीक है। अब दोस्तों हम बात करते हैं कि ये ट्रिक आप अपने मोबाइल के keyboard पे कैसे यूज करोगे या फिर कैसे अप्लाई करोगे। दोस्तों इसके लिए आपको एक एप्लीकेशन को डाउनलोड करना होगा जो कोई इजीली प्ले स्टोर पे मिल जाएगा और बहुत ही अच्छा एप्लीकेशन है, इससे आपको किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली। तो सबसे पहले दोस्तों आप अपने मोबाइल में प्ले स्टोर को ओपन करोगे, इसके बाद दोस्तों सर्च बॉक्स पे क्लिक करोगे और यहाँ पे दोस्तों आपको सर्च करना है आई फॉन्ट, ठीक है। आई फॉन्ट इस तरीके से सर्च करोगे तो आपको ये वाला एप्लीकेशन डाउनलोड करना है, सही से देख लेना है। इस पर इंस्टॉल पे क्लिक करना है। इंस्टॉल पे क्लिक करने के बाद ये जो एप्लीकेशन है डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। एप्लीकेशन डाउनलोड होने के बाद सिंपली ओपन करना है। ओपन करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा, जैसे कि आप देख सकते हो। ये एप्लीकेशन बिल्कुल फ्री है। एप्लीकेशन ओपन होने के बाद दोस्तों आपके सामने ऐड आ सकता है, तो सिंपली दोस्तों इस तरीके से ऐड को क्लोज कर देना है। ऐड को क्लोज करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपको फिर से कंटिन्यू पे क्लिक करोगे, कुछ इस तरीके से कंटिन्यू पे क्लिक कर दोगे। इसके बाद दोस्तों आपके सामने ऐड आ सकता है, तो आपको एक बार बैक पे क्लिक करना है और बैक पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे keyboard वाला आइकन दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा, जैसे कि आप देख पा रहे होगे। तो यहाँ पे आपको स्टार्ट पे क्लिक कर देना है। स्टार्ट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे दो ऑप्शन आएंगे, आई फॉन्ट एंड जी बोर्ड, ठीक है। तो आपको आई फॉन्ट पे क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे इस तरीके से आ जाएगा, तो आपको यहाँ पे कस्टमाइज पे क्लिक करना है और कस्टमाइज पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आप यहाँ से अपने हिसाब से डार्क या फिर लाइट मोड को सिलेक्ट कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे स्टैंडर्ड पे ही रहने दूंगा, ठीक है। तो सिंपली आपको क्या करना है, इस तरीके से बैक आ जाना है। इसके बाद दोस्तों आपको गो आउट पे क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों आपका जो keyboard है सेट हो जाएगा। तो अभी मैं दोस्तों आपको यहाँ पे ओपन करके दिखा देता हूँ। तो ये दोस्तों मैं अपना व्हाट्सअप ओपन करता हूँ और व्हाट्सअप ओपन करने के बाद दोस्तों मैं ये अपना कॉन्टैक्ट ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पे क्लिक करूँगा, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों आपके सामने कई सारे font style आ जाएंगे। लाइक अगर आप सिंपल font style में चैट करना चाहते हो तो इस पर ही क्लिक रहने देना है। इसके बाद दोस्तों अगर आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपके सामने कई तरीके के सिंबल आ जाएंगे, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे सिंबल थ्री, सिंबल टू इस तरीके से आपके सामने आएंगे।
इसके अलावा दोस्तों जैसे इस तरीके से यहाँ पे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे आपका फ़ॉन्ट स्टाइल आ जाएगा। जैसे कि दोस्तों अगर आप यहाँ पे डिफरेंट फ़ॉन्ट स्टाइल में चैट करना चाहते हो तो इस तरीके से फ़ॉन्ट पे क्लिक करोगे और जिस भी फ़ॉन्ट में आप चैट करना चाहते हो उस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके फ़ोन में वो फ़ॉन्ट स्टाइल आ जाएगी, ठीक है। तो ये जो तरीका है बहुत ही यूनिक है और इसी तरीके से दोस्तों आप भी किसी से भी डिफरेंट फ़ॉन्ट स्टाइल में चैट कर सकते हो। अब दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, अगर आपको ये keyboard पसंद नहीं आता है और दोस्तों आप चाहते हो आपके फ़ोन का जो keyboard है पहले जैसा हो जाए तो क्या करना पड़ेगा मैं आपको बताता हूँ। इसके लिए दोस्तों आपको ये इंटरनेट वाला जो आइकन दिखाई दे रहा है इस पर आपको क्लिक करना है, टैप करना है। टैप करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे इस तरीके से तीन ऑप्शन आएंगे, Gboard, iPhone and Google voice typing, ठीक है। तो आपको जी बोर्ड पे क्लिक करना है। जी बोर्ड पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपका जो पहले वाला keyboard है आ जाएगा। अगर दोस्तों आप उसी वाले keyboard से डिफरेंट फ़ॉन्ट स्टाइल में चैट करना चाहते हो तो यहाँ पे स्पेस बार पे टैप एंड होल्ड करना है। इसके बाद दोस्तों आपके नीचे में ही आ जाएगा आई फॉन्ट, तो इस पर क्लिक करोगे तो फिर से दोस्तों आपका वही वाला keyboard आ जाएगा। तो I hope ये सारी चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आ गई होंगी। फिर भी अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं आपका कमेंट में रिप्लाई कर दूंगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना। ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस करना। तो मैं मिलता किसी नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।